Twins my world के साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें, फिर बेल आइकन को दबाइए।
Hlo dosto, Mai Harshita और आप देख रहे हैं Twins my world. आज का जो टॉपिक है वो स्पेसिफिकली इंडियन मॉम्स के लिए है, because कहीं ना कहीं इंडियन मॉम्स के दिमाग में ये ख्याल आता है, उनके आसपास जो हमारे इन्वायरमेंट इस तरह का बनाया जाता है जिससे हमें जो नज़र लगने वाली जो चीज़ें होती हैं उस पर हम बिलीव करते हैं। क्योंकि बहुत लोगों का ये मानना है कि इस पर बिलीव करना चाहिए, बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि इस पर बिलीव नहीं करनी चाहिए। सबकी अपनी अपनी धारणा है। और इनफैक्ट मैं आपको अपनी पर्सनल बात बता दूं कि मैं भी इस चीज़ को कहीं ना कहीं अब मानने लगी हूँ। पहले नहीं मानती थी बट अब मैं मानने लगी हूँ, क्योंकि जब सवाल आपके बच्चे का होता है तो आप प्रोटेक्टिव हो जाते हैं, आप वो सब कुछ करना चाहते हैं जो आपके बच्चे के लिए सही होता है। तो बट ऑब्वियस सी बात है कि इंडियन मॉम्स के दिमाग में ये ख्याल आना बट नेचुरल सी बात है, क्योंकि देखिए अगर पॉजिटिव एनर्जी है एटमॉस्फेयर में तो कहीं ना कहीं निगेटिव एनर्जी है, अगर गॉड है तो डेविल भी है। इस बात को आप डिनाई नहीं कर सकते हैं, मानना नहीं मानना आपकी अपनी मर्ज़ी। लेकिन हाँ, जी हाँ, नज़र लगती है बच्चों को, नज़र जैसी कोई चीज़ होती है। अब आप अपने आसपास के बहुत सारे लोगों को देख लीजिए, बच्चों को आप ऑब्जर्व करके देख लीजिए, तो आप हमेशा देखिएगा कि बच्चे के हाथ में काला धागा, पाँव में काला धागा, इनफैक्ट गर्दन पे और कमर पे भी लोग पहनाते हैं। वो क्यों पहनाते हैं? इन सब का मेन रीज़न यही है। लेकिन हाँ, कुछ लोग जैसे कि कुछ अज्ञानता भी है, बहुत लोग साफ़ सफाई का ख्याल नहीं रख पाते हैं, जिससे कई सारी बीमारियां भी बच्चों के अंदर घेर घेर लेती है। तो वो चीज़ से बचने के लिए आपको नज़र अगर आप मानते हैं तो आप ये सारी चीज़ें तो करिए ही करिए, लेकिन साफ़ सफाई का ज़रूर ध्यान रखिए। जैसे कि आप पूरे दस दिन या पंद्रह दिन आपको जब भी लगे कि वो धागा गंदा हो चुका है, ख़राब हो चुका है, तो आप उसे चेंज कर सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। आप बच्चे को, बहुत सारे लोग काला टीका लगाते हैं, आपने कभी सोचा है कि काला टीका क्यों लगाया जाता है? क्योंकि काला ऐसा कलर है ना, वो सारी एनर्जी को अवशोषित कर लेता है। जैसे जितनी भी नेगेटिव एनर्जी है आसपास उनको अवशोषित कर लेता है, उसको सोख लेता है, उससे इसका इफेक्ट कम हो जाता है। इसलिए काले रंग को इतना ज़्यादा नज़र उतारने के लिए प्रभावशाली माना जाता है। अब जैसे मैं बात करूं कि बहुत सारे ऐसे सिम्टम्स देखे गए हैं बच्चों में कि अदर देन कोई बीमारी, जैसे कि अगर कोई बीमारी है तो ऑब्वियस सी बात है कि बच्चा परेशान होगा, चाहे वो कॉमनली जैसे देखा जाता है कोलिक का पेन होना, कोलिक के पेन से बच्चे काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं। लेकिन कुछ अदर भी ऐसे रीजंस होते हैं जिसका कुछ पता नहीं चलता है कि बच्चा क्यों रो रहा है, तो मे बी ये माना जाता है कि बच्चे को नज़र लग गई है। अब देखिए एक्चुअली ये नज़र होता क्या है? नज़र होता है कि अगर आप किसी को टोक दें, जैसे कि देखिए ऑब्वियस सी बात है कि अगर कोई बच्चा खेल रहा है, कूद रहा है, आपके आसपास कोई बच्चा क्यूट सा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि सारे लोग उसको बोल देते हैं कि वाह कितना क्यूट लग रहा है, या फिर अच्छा है, काफ़ी सुंदर दिखता है, गोरा है, बहुत घने घने बाल हैं, बहुत सारे ऐसे कमेंट्स हो सकते हैं जिससे कि बच्चे को टोक लग सकती है। लेकिन अब बच्चे को कैसे नहीं बोला जाए, ऐसे नॉर्मली बच्चे को बोल देते हैं, ये ऑब्वियस ही बात है, लेकिन हाँ सौ में से एक दो परसेंट ऐसे भी लोग होते हैं जिनको शायद आपकी उन्नति देख के या फिर वो बच्चे को थोड़ा सा उनके मन में कहीं ना कहीं कुछ निगेटिव भावना रहती है, कुछ निगेटिव वाइब्स रहती है, जिसकी वजह से बच्चे को टोक लगती है। देखिए सारे टोक का मैं नहीं कह सकती हूँ, लेकिन हाँ एक दो परसेंट ऐसे भी लोग होते हैं जो आपकी खुशियों से खुश नहीं होते हैं, तो उनकी टोक बच्चे को जल्दी लग जाती है। तो इस वजह से हम मान सकते हैं कि कुछ नज़र ठीक नहीं होती है। तो आज हम इस वीडियो में कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जिससे कि आप नज़र को आप अवॉइड कर सकते हैं। जैसे कि मोस्ट कॉमन रीज़न जो मैंने रीज़न जो मैंने देखा है बच्चों में कि बच्चे अचानक से खेलते खेलते रोने लगते हैं या फिर वो रात भर रोते रहते हैं जिसका कोई रीज़न ही नहीं आपको पता चलता है। आप कोलिक का दवाई भी दे के देख चुके, कोलिक के भी सारे उपाय आप कर चुके हैं, कुछ नहीं काम कर रहा है, कुछ अनयूजुअल सा बिहेवियर आप देखिएगा बच्चों में तो डेफिनेटली डेफिनेटली बच्चे को नज़र लगी हुई है। आप बिलीव करिए या नहीं करिए ये आपके ऊपर है, लेकिन ऐसा माना जाता है। तो सबसे पहला जो मैं उपाय आज बताने वाली हूँ बहुत इजी उपाय है। जैसे कि सारी मॉम्स काफ़ी बिजी रहती हैं, उनके लिए एक सिंपल सा उपाय ये है। नमक सबको के घर में सफ़ेद नमक होता है, कोई और नमक ढूंढने की कोई ज़रूरत नहीं है। सेंधा नमक हो या फिर काला नमक हो, इनकी कोई ज़रूरत नहीं है। जो सिंपल सा नमक होता है उसको अपनी मुट्ठी में ले लीजिए और बच्चे के आप सर से लेके पाँव तक आपको एंटी क्लॉकवाइज आपको मूव करते हुए उसको वारना है सात बार। और सात बार वारते समय आपको ये बोलना है, हंसनी खेलनी आगे आए, रोनी धोनी पीछे जाए। जी हाँ, आपको सुन के बहुत अजीब लगेगा, लेकिन ऐसा बोलने से इसका ये तात्पर्य होता है कि बच्चे की खुशियाँ सामने आए और उसका दुख जो तकलीफ़ है या किसी भी तरह का पेन है वो सब वैनिश हो जाए। तो आप ये तरीका आप ज़रूर अपना के देखिएगा, ये काफ़ी इजी होता है। और एक और सिंपल सा तरीका मैं बता रही हूँ, और हाँ एग्जैक्टली आपको बता दूँ कि उस नमक को करना क्या है। उस नमक को जब आप वार दीजिएगा, वो नमक के अंदर माना जाता है कि सारी नेगेटिव एनर्जी आ गई है और उसको आप फ्लश आउट कर सकते हैं, टैप के अंदर किसी ड्रेन में डाल दीजिए, ऐसे आप कर सकते हैं। और दूसरी बहुत सिंपल सी ट्रिक बता रही हूँ, आपको सिंपल एक ग्लास का आपको ग्लास लेना है, मतलब शीशे का ग्लास लेना है आपको, और उसमें क्लीन एकदम ठहरा हुआ साफ़ पानी होना चाहिए, किसी भी तरह की कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए। उस ग्लास से भी आप बच्चे के सर से लेके पाँव तक पूरा वार सकते हैं। और यही बात बोलना है, हंसनी खेलनी आगे आए, रोनी धोनी पीछे जाए, करते हुए अगर सात बार उस पानी से आप ये करिए और पानी को जाकर आप आराम से ड्रेन आउट कर दीजिए। ये तो दो सिंपल सी ट्रिक बताऊं। एक जो ट्रिक है थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड हो सकती है, जो हमारी जो जनरेशन जो पहले वाली थी उनके साथ ये सब चीज़ें थी कि उनके जैसे विंटर्स में अभी जैसे हम लोग हीटर वगैरह यूज़ करते हैं, पहले के लोग बोरसी वगैरह यूज़ करते थे या फिर कंबाइंड चूल्हे पे खाना वाना बनता था, तो उनके लिए मिर्च को जलाना काफ़ी इजी होता था। बट अब हम लोग इन्वायरमेंट को कॉन्शियस भी हो गए हैं, थोड़े से हमें पॉल्यूशन का भी ख्याल रखना पड़ेगा कि हमारा कोई ऐसी एक्टिविटी ना हो जिससे कि पॉल्यूशन बढ़े। तो अननेसेसरी किसी चीज़ को जलाना नहीं चाहिए, इन्वायरमेंट के लिए ये ख़तरा है। तो मैं बता दूं कि आपको करना क्या है, आपको सात साबुत मिर्च लेनी है जिसमें डंठल लगी हो, जो सूखी जो लाल मिर्च होती है उसमें डंठल लगी होनी चाहिए, सात आपको लेनी है। और आपको एक या दो स्पून आप मस्टर्ड की सीड्स यानी कि सरसों या राई जो आप बोलते हैं उसको आप ले लीजिए, हाथ पर अपने हथेली पर रख लीजिए और मुट्ठी बांधते हुए फिर से वही प्रोसेस करना आपको सात बार आपके बच्चे के सर से लेके पाँव तक आपको ये कंप्लीट वारना है और यही सेम बातें बोलनी है। हंसनी खेलनी आगे आए, रोनी धोनी पीछे जाए। और इस तरह से करते हुए आप बच्चे की नज़र उतार सकते हैं और उस जो मिर्च और सरसों को आपको जलाना है, ठीक है, आपको जलाना है और आपको देखना है कि उसमें से जैसे मिर्च हमें तड़का वगैरह लगाते हैं दाल में या किसी भी चीज़ में तो काफ़ी झांस जैसी आती है, मतलब बहुत तीखा उसका होता है उसका धुआं। तो अगर उस जलाने के साथ साथ अगर जब आप ये नोटिस करिएगा कि अगर वो तीखा सा धुआं ना निकले तो डेफिनेटली मान लीजिए कि आपके बच्चे को नज़र लगी हुई है। अगर धुआं निकल रहा है तो मानिए कि नज़र नहीं लगी हुई है। ये भी एक बहुत बड़ा सिम्टम है जो आप कर सकते हैं। और बच्चे को अगर बहुत तेज़ नज़र लगी है तो ये एकदम परफेक्ट उपाय है, आप अपने बच्चे को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो एक indian mom के लिए ये काफ़ी जो होती हैं चीज़ें होती हैं, काम की बातें होती हैं, तो आप ये ज़रूर करके देखिएगा और डेफिनेटली आपके बच्चे के अंदर फ़र्क आएगा, आप खुद महसूस करिएगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करना मत भूलिए कि आप किस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं, क्या टॉपिक देखना चाहते हैं, मुझे ज़रूर कमेंट करिए। Thanks for watching Twins My World.